हेलो दोस्तो तो अड़ा सारे अंदा साड इस चैनल जनल नॉलज विला उपर बहुत स्वागत है आज दी एह वीडियो बहुत खास होन जा रही है इस वीडियो विच मैं जेल वाडर संबंदी कैंडिडेट्स दे डाउट्स धूर करन दी कोशिश करूँगा दोस्तो जेकर तुसी चौनदेओं की तो हाड़े सारे डाउट्स क्लियर होन सलेक्शन परसेस की होएगी एज की होएगी ते कौलिफकेशन की होन गिया सारे डाउट्स बारे में तो हाणनू टर्न बाई टर्न दस होँगा ताप प्लीज इस वीडियो नो स्टार्टिंग तो लेके एंड तक जुरूर देखेो ते मैं इस वीडियो नो शुरू करा उस तो पहला जेकर तुसी साथ दे इस चैनल ते पहली वार विजट कीता है ताप प्लीज इस चैनल नो सबस्क्राइब करो अते नाल ही बेल आइकन दबो तागी तो हानू और वाडियां जॉब्स बारे अपडेट सबतों पहला अते सही सही मिल सके एक होर इंपॉर्टन गाल लास्ट टाइम जो रेस होई सी कुजक सेंट्रा विच रेस और एफ आईडी चिप टाइमिंग सिस्टम रही करवाई गई सी जिस दी पूरी जानकारी मैं एक वीडियो विच दे दिती है जिस दा लिंक तुह नो डिस्क्रिप्शन विच मिल जावेगा ता दोस्तों तुसी इस वीडियो नो जरूर देख लेना है दोस्तों जिवें की जेल वाडरा दियां 305 असामिया नो पंजाब कैबिनेट वलों हरी चंडी मिल गई है अतियास है कि एक दो महिने दे अंदर अंदर इस दा ओफिशन नोटिफकेशन वी आ जावेगा दोस्तों नाल ही पंजाब पुलिस दियां जो परतियां नुहरी चंडी मिली होई है उस दियां परतियां लेई वी नोटिफकेशन नाल ही आ सागदा है इसलिए तुसी अपनी त्यारी रखनी है मैं इते पंजाब पुलिस दी गल इसलिए कीती है क्योंकि जदो लास्ट टाइम परतियां आईयां सी ता पंजाब पुलिस हते जेल पुलिस वार्डर दियां परतियां इकठियां ही आईयां सी तां दोस्तों आज कीती जान दी है कि इस वार वी ये दोनों एकठियां ही आउन गया सारे आनों इस न्यूज वारे पता लग चुका है अते बहुत सारे कैंटडेट्स अपने डाउट्स में इनों कमेंट्स रही पुछ रहने जिमें की कौलिफकेशन, एज, फिजिकल टेस्ट बारे तां दोस्तों मैं एक एक करके इह डाउट्स कलियर करांगा एक ते मैं तोहानू जो लास्ट टाइम जेल वार डर दी परती बारे जो नोटिफकेशन आया सी उस विच दिते गए क्राइटेरिया दसांगा तां इस वार सेम ओही क्राइटेरिया होवे कह नहीं सकते पर तोहानू इस नाल एक आइडिया जरूर मिल जावेगा दोस्तों हर एक अड़टाइजमेंट विच 80-90% क्राइटेरिया सेम ही रहनदा है अते हो सकता है कि इस वार भी सेम ही होवे तां सबतों पहला आपा मोस्ट कॉमन डावट दी गल करिए की कौलिवकरेशन की होन गिया इस जॉब वास्टे तां दोस्तों लास्ट टाइम इस वास्टे पलस टू पास कैंडिडेट्स मंगे गय ए सी किसे वी स्ट्रीम विच प्लास टू पास कैंडिडेट्स इस परती लई इलिजिबल होंदा है अते एक्स सर्विसमेन वास्ते मैट्रिकुलेशन पास होना जरूरी होंदा है अते नाल ही नाल मैट्रिकुलेशन विच पंजाबी विशा पास होना जरूरी होंदा है दोस्तो एक राइटीरिया मिन्नू नहीं लगदा चेंज होवेगा एहे इद्धा ही सेम ही रहन दी उमीद है नेक्स्ट गल कर देयां एज दी तां दोस्तो जनरल वास्ते एज ठारा तो पच्ची साल रखी गई सी अते SC, ST, BC वास्ते पांच साल दी शूड दती गई सी जानी रिजर्वड केटागिरी वाले कैंडिडेट्स ती साल तक दे कैंडिडेट्स इस फार्म नूँ पर साख दे सी नेक्स्ट जो जो मोस्ट कोमन डाउट एया कि इस दा FreshTS होवेगा तां हान जी दोस्तो लास्ट टाइम भी इस दा फिजिकल टेस्ट होया सी जो की दो पागाविच होंदा है एक PMT फिजिकल मेयरमेंट टेस्ट अते दूसरा PST जाने फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट PMT विच कैंडिडेट दी हाइट मापी जान दी है अते शाती दा माप ले आ जान दा है अते मेल कैंडिडेट वास्ते जड़ी हाइट सी पांच फुट सात इंच रखी गई सी अते शाती तेती इंच बिना फुलाए अते फुलाए के साड़े चौनती इंच होनी चाहिए दी है नेक्स्ट गाल लेकर ये फीजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट दी ता इस विच रेस लॉंग जम्प अते हाई जम्प आ जान दा है रेस सूलां सो मीटर साड़े शे मिन्ट विच कंप्लीट करनी होन दी है इसलिए एक चांस ही मिल दा है ता दोस्तो सारे कैंडिडेट्स इसलिए बहुत जोर लगोंदे हैं कई ता दो तो तिन तिन मेंने पहला ही प्रैक्टिस शुरू कार देंदे हैं लॉंग जम्प कट तो काट तिन पॉइंट अट मीटर दा होना चाहिए है ते इसलिए तिन चांस मिल देने ठीक है जी नेक्स्ट है जी हाई जम्प कट तो काट एक पॉइंट दास मीटर दा होना जाईदा है ते इस विच तिन चांस मिल देने एकस सर्विसमेन वास्ते वक्रा क्राइटिरिया होना है कि चौदा सो मीटर वाक नौ मिन्ट विच पूरी कानी होन दी है ते दस फुल सकाट काने होन देने नेक्स्ट गाल कर देयां जी मारकिंग सिस्टम दी ता दोस्तो पांच फुट ते साथ इंच तो लेके पांच फुट आठ इंच वाले दे दास नमबर एड होन देने एदा ही तो उसी करमवार जड़ी मारकिंग स्क्रीन उपर देख साकते हो ते 6 फुट हाइट तो उपर वाले कैंडिडेट नो 15 मारक्स मिल देने ते सिद्धी सिद्धी यही गाल है कि दोस्तो की जेदी हाइट ज़ादा होन दी है उस नो ज़ादा बेनिफिट मिल दा है नेक्स्ट गाल करिए तो 10 प्लस 2 दी परसेंटेज दे अकोर्डिंग जो नमबर जड़ दे हने ओ इस तरह हन 40 परसेंट तक जान 40 परसेंट वाले बच्चेयां दे 10 मारक्स जड़ दे हन चाली तो ज़ादा अते 5 वाले यहाँ दे 11 इस तरह करमवार तुसी नमबर सिस्टम जो तुसी अपने स्क्रीन उपर देख सागते हो इस विच भी 80 परसेंट तो उपर वाले कैंडिडेट्स दे 15 माक्स जड़ दे हन जो की मैक्सिमम हन ते जादा परसेंटेज वाले बच्चेयां नो इस विच अड़वांटेज मिल करना जूलिल है घर कर या इंटर्वियव दी तो दोस्तों लास्ट टाइम जो परतियां होई थी उस विच्छ किसे अवरगार को टोक्तिक नहीं पर तियां वास्ते से इंटर्वियव बंद ही कर देते गए हैं। तो जो से सिलेक्शन पर सैसस सिद्धा-सिद्धा है पहला फीजिकल मियरमेंट टेस्ट हुएगा जिस विच हाइट दे नमबर जुढ देने फिर फीजिकल स्क्रीणिंग टेस्ट हुनदा है जिस विच रेस हाई जम्प लॉंग जम्प विच क्वालिफाई करना जुरूरी हुनदा है तो तो हड़ ड़ी फ्लस टू दे जो परसंटेज है उसक दे अकॉर्डें तो हड़ी अमेटरिस्ट विच नमबर जुड़ जान देने ता दोस्तों मेरिट विच हाईट दे नमबर प्लस क्वालिफिकेशन दे नमबर प्लस रेस जंप विच्छो कौलिफाई करना जुरूरी होंता है ये तिन चीज़ां सेलेक्शन प्रसेस विच बहुत मैटर कर दियाने तो दोस्तो ये सारा क्राइटेरिया जो लास्ट टाइम पर थी हुई सी उस्सदा है इस वार कोई होर शरता रखियां जान कुछ कहने नहीं सकते पर 80-90% एही क्राइटेरिया रहें दी आज है हुन दोस्तो जेडे वी कैंडिडेट्स अलिजीबल हन वो आज तो ही अपनी त्यारी स्टार्ट कर देन आते जिनानों वी कोई डाउट है ओ कमेंट सेक्शन विच जरूर पुशन मैं पूरी कोशिश करांगा कि तो हाड़ेट सारे डाउट्स क्लियर कीते जान एसी जेल वार्डरस परती संबंदी एहम जानकारी अते होर जॉब्स दी अपडेट वास्ते साड़े चैनल नाल जुड़े रहो अते साड़े चैनल नो सब्सक्राइब करना ना पूलेओ थैंकी दोस्तो